नमस्कार्ट स्वागत है आप सबका हमारे न्यूस चानल वाइस ओफ इंडिया में मैं अमरजीत का खबर पंजाब से रक्षा बंदन भाई भेन का पवित्र त्योहार है जिसमें भेन अपने भाई की कलाई पर राकी बांती है और लंबी उम्र की कामना करती है वहीं भाई अपनी बहन को धेर सारे तौफे देता है और उसकी रक्षा का प्रण्ट करता है मगर आज राकी के दिन हिमाचल प्रदेश की रहने वाली एक बहन ने अपने छोटे भाई को अपनी किड़नी देकर उसको मौत के मुँसे बाहर निकाला है और आज उस भाई के पास उस बहन के लिए शायद आज कोई शब्द नहीं है उसका शुक्रिया कहने के अलावा ये वाक्य मुहाली के फोटिस अस्पताल का 37 वर्षिये रीटा देवी ने अपने 35 वर्षिये छोटे भाई सुरेंदर की जान बचाने के लिए डॉक्टर्स की सलापर उसे अपनी एक किड़नी दी वहीं अस्पताल के करमचारियों ने भाई और बहन के लिए एक छोटे से रक्षा बंदन समारों का भी आयोजन किया आईए सुनते हैं अच्छी यह बड़ा ही स्पेशल ट्रांस्प्लांट है हम लोगों के लिए क्योंकि यह रक्षा बंदन के दिन ट्रांस्प्लांट हुआ है और जैसा कि हम सभी जानते हैं हमारे हिंदू माइथालोजी में रक्षा बंदन एक बहुत ही इंपोर्टन त्योहर माना जाता है और इंडिया में इसको बहुत अच्छे से सेलिबरेट करते हैं बहने अपने भाईयों को राकी बानती है तो हमारे जो पेशेंट है वो भाई और बहन है और भाई का गुर्दा खराब था करीब करीब साल बर से गुर्दा खराब था और करीब तीन-चार महीने पहले ये चीज डिसकवर हुई जब उनको पढ़ने में सुबह उठे और मुबाईल फोन में कोई फोन आया तो उनसे पढ़ा नहीं जा रहा था आंके बिल्कुल बलर हो गई थी तो जब उनको चेक अप कराए गया तो देखा कि गुर्दा करीब करीब 90% फेल हो गया है तो ऐसे में फिर उनकी जो सिस्टर थी उन्होंने कहा कि मैं किड्नी अपनी दोंगी और किड्नी ट्रांसप्लांट की सारी फॉर्मेल्टी जम लोग पूरी कर सके और उसके बाद जब उनके ट्रांसप्लांट का दिन आया तो रक्षा बंधन से एक दिन पहले था तो हम सभी लोगों को हॉस्पटल में बड़ी खुशी है कि एक रक्षा बंधन वाले जैसे पवित्रित योहार के दिन ये ट्रांसप्लांट हुआ है और एक बहन ने अपनी किड्नी दे के अपने भाई की जान बचाई है आम तोर पर रक्षा बंधन में ये एक्सपर्ट कि के साथ मेजर आली की रिपोर्ट आप देखते रही है वाईस ओफ इंडिया